नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का unacademy psc sankalp पर। मैं हूं Anup Upadhyay. रशिया और यूक्रेन के युद्ध की बातें जो हैं वो आप रोज सुनते थे। आज चर्चा है अमेरिका, China और Taiwan की। तो फटाफट सभी लोग ऑनलाइन आ जाइए और अपने सारे मित्रों के साथ अगर अभी तक क्लासेस के लिंक को शेयर नहीं किया होगा तो शेयर कर दीजिए। चैनल पर पहली बार है तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा दीजिएगा कि यहाँ आने वाले हर क्लासेस का नोटिफिकेशन आप सभी को समय पर मिलते रहे। दोस्तों, आज हम जो चर्चा करेंगे वो चर्चा करेंगे अमेरिकी युद्धपोत Taiwan जल डमरू मध्य से हुए रवाना, चीन हुआ चिंतित। यानी कि Taiwan और चीन के तनातनी के बीच अमेरिका का एक नया दाव है वो चल चुका है और इससे ड्रैगन जो है वो तमतमा चुका है। इसी के ऊपर हमारी चर्चा होगी, इसी पर हमारी बात होगी, जिसको कि बीबीसी ने जो है वो कवर किया। बीबीसी के अलावा कई सारे समाचार पत्रों ने भी इसको कवर किया है। बीबीसी ने कवर किया है United State warship sails through Taiwan Strait. आप आपके स्क्रीन पर जो है दोस्तों ये यूनाइटेड स्टेट्स का जो है वो वॉरशिप नजर आ रहा है, जो कि Taiwan Strait यानी कि Taiwan जल डमरू मध्य के बीच में से ये अमेरिकी युद्धपोत जो है रवाना हुआ है और इस युद्धपोत के रवाना होने से तिलमिलाहट जो है वो ड्रैगन की आ चुकी है, यानी कि चीन जो है वो तिलमिला उठा है। लेकिन जब अमेरिका से कहा गया कि भैया तुम क्यों आए हो, तो अमेरिका ने कहा ये मेरी रोज का काम थोड़ी है, मैं तो रोज आता हूं, मतलब ये मेरा नियमित गतिविधि है, ये कोई मैं पहली बार नहीं कह रहा हूं। और हाल के वर्षों में अगर हम बात करें दोस्तों तो अमेरिकी युद्धपोत जो है वो ब्रिटेन और कनाडा जैसे मित्र राष्ट्रों के युद्धपोत के साथ Taiwan के इस जल डमरू मध्य से होकर गुजरते हैं, जिससे बार बार जो है वो चीन भड़क जाता है। कारण क्या है, इस सभी पर बात करेंगे, ये सब जानेंगे। लेकिन उसके पहले दोस्तों unacademy पर आपके लिए unacademy UPPSC की अगर आप तैयारी कर रहे हैं या unacademy के किसी भी कोर्स का अगर आप Subscription लेना चाहते हैं तो ANUP10 कोड का प्रयोग अवश्य करें। इस कोड के माध्यम से अन, unacademy के किसी भी कोर्स पर आपको ऑफ मिलेगा। अगर आप इस कोड का प्रयोग 6 जनवरी तक करते हैं तो आपको आपके फीस में 23% का ऑफ मिलेगा। लेकिन इसके बाद अगर कभी भी करते हैं तो जो भी आपका ऑफर चल रहा है वो आपको डिस्काउंट मिलेगा। प्रयास कीजिएगा आप नए मोबाइल नंबर और नए ईमेल आईडी का ही प्रयोग करें अगर आप unacademy पर पहले से कोई कोर्स सब्सक्राइब कर चुके हैं और फिर से रिन्यू कर रहे हैं। अगर आप पहली बार हैं तो आप ANUP10 कोड का प्रयोग करके आप ऐसे ही Subscription ले सकते हैं, जहां आपको लाइव और रिकॉर्डेड सेशन जो है वो इंडिया के बेस्ट एजुकेटर के साथ मिलेगी, मेरा गाइडेंस भी मिलेगा। आपके स्क्रीन पर दोस्तों ये अमेरिकी युद्धपोत जो है वो नजर आ रहा है। लेकिन इसके पहले हम सबसे पहले थोड़ा सा हम समझ लें कि ये पूरे के पूरे मामले जो है वो कहाँ से हो रहे हैं। दोस्तों आपके स्क्रीन पर ये China नजर आ रहा है और ये Taiwan नजर आ रहा है, ये आपको हांगकांग नजर आ रहा है और ये आपको ताइपे नजर आ रहा है और बीच में आपको Taiwan Strait नजर आ रहा है।
ये वही Taiwan Strait है जिसके बीच से अभी अमेरिकी युद्धपोत जो है वो यात्रा करते हुए निकला और जैसे इसके बीच से जैसे ही यात्रा करते हुए निकला, यानी कि taiwan जलडमरू मध्य से अमेरिकी युद्धपोत का जो रवाना होना है वो तिल मिलाहट का कारण बन चुका है। चीन जो है वो गुस्से में भड़क चुका है। चीन बार बार कहता है कि ये taiwan जो है ना ये हमारा है, इस पर कोई भी नजर ना डाले, है ना। लेकिन चीन taiwan को तो अपना कहता है, लेकिन प्रश्न यही है कि क्या taiwan जो है वो चीन को अपना मानता है कि नहीं मानता है। तो चीन taiwan पर अपना दावा करता है और वहां की लोकतांत्रिक रूप से जो भी चुनी हुई सरकार है उसको नकारता है। अब हुआ क्या दोस्तों कि जैसे ही ये सारी की सारी चीजें हुई, ठीक है, तो अमेरिकी सेना की तरफ से एक बयान आया और उस बयान में यह कहा गया कि आर्ले बर्क क्लास की गाइडेड मिसाइल विध्वंसक युद्धपोत जिसका नाम है चुंग हून, इसने इसने क्या किया है कि गुरुवार को Taiwan Strait यानी कि taiwan जलडमरू को पार किया है और taiwan जलडमरू मध्य के बीच में हुंग चुंग हुन का यह ट्रांजिट इस बात को रेखांकित करता है कि अमेरिका जो है वो इंडो पैसिफिक क्षेत्र में ओपन आपका जो स्वतंत्र क्षेत्र है उसको मानने के लिए प्रतिबद्ध है। आप अपने स्क्रीन पर इसको ध्यान से आप देखेंगे तो आपको ये क्या जगह देखने को मिल रहा है, ये आपको इंडियन ओशियन का जो है वो एरिया आपको देखने को मिल रहा है, ये आपको पैसिफिक ओशियन का एरिया, और ये जो आपको ग्रीन कलर में आपको नजर आ रहा है ये क्षेत्र आपको इंडो पैसिफिक क्षेत्र है, जिसको बार बार अमेरिका जो क्या कहता है कि भैया हम इसको स्वतंत्र क्षेत्र और खुला हुआ क्षेत्र मानते हैं, है ना, यानी कि ओपन और आपका इंडिपेंडेंट एरिया जो है या जोन हम मानते हैं और इस हिसाब से हम यहाँ यात्रा कर रहे हैं, ठीक है ना। लेकिन जैसे ही अमेरिका की तरफ से ये बयान आया, china की तरफ से बयान आया और china की तरफ से कहा गया कि देखिए ये बार बार चीन जो ये काम कर रहा है ना, ये हम बार बार आपसे कह रहे हैं कि जो taiwan जलडमरू मध्य है वो हमारा है और वहां जिस प्रकार से शांति बनी हुई है, जिस प्रकार से स्थिरता बनी हुई है, कृपया करके उसमें तनाव बढ़ाने का काम ना करें, ठीक है ना। और अमेरिकी युद्धपोत नौवहन जो स्वतंत्रता के नाम पर बार बार वहां पहुंच रहा है और अपना ताकत दिखा रहा है, इससे वो बार बार ये कह रहा है कि ये क्षेत्र जो है वो ओपन है, ये जो क्षेत्र है वो इंडिपेंडेंट है, ये सही कदम नहीं है। बार बार इस प्रकार की बातें जो है वो हो रही हैं, है ना। हमें समझना है इन सारी चीजों को, हमें जानना है किस किस प्रकार से न्यूज ने इसको कवर किया है, इसको भी हम बात करेंगे। तो बीबीसी ने देखिए इसको कवर किया है, लिखा है a US warship sailed through the Taiwan Strait between Taiwan and the Chinese mainland on Thursday prompting criticism from Beijing, है ना। ये आपका देखने को US military said USS Chung Hoon transit show the US commitment to a free and open Indo Pacific area के बारे में जो है वो बात कर रहा है, ठीक है ना। china जो है, china एम्बेसी कह रही है कि देखिए भैया वाशिंगटन जो है वो क्या कर रहा है, फ्लेक्स मसल्स, मतलब अपना जो है ना बाहुबल दिखाने का प्रयास कर रहा है, ठीक है ना। लेकिन यूएस कह रहा है कि भैया हम तो पीस और स्टेबिलिटी की जी बात कर रहे हैं, है ना। china कह रहा है पीस एंड आपकी स्टेबिलिटी की बात नहीं कर रहा, ये अपना दिखा रहा है कि भैया हम ही तोप हैं, ठीक है, और इस प्रकार का जो है वो काम कर रहा है। लेकिन दोस्तों ये फिर प्रश्न ये उठता है कि क्या इस प्रकार की घटना पहली बार हुई है या इसके पहले भी हुई है। दोस्तों आपको याद रखना होगा अगस्त 2022।
अगस्त 2022 ये वो महीना मही, आपका महीना था जब taiwan पहुंची थी पेलोसी। और जब चीन के इस देश मतलब चीन के इस तथाकथित क्षेत्र पे जब पेलोसी की यात्रा हुई थी तो भी पूरा का पूरा जो है इंडो पैसिफिक का जो जो एरिया है वो क्या हो गया था, बहुत ही ज़्यादा वहाँ गर्म हो चुका था, यानी कि पूरी की पूरी कंडीशन जो है खराब हो चुकी थी। आ, आप देखिए ये former US house speaker Nancy Pelosi अगस्त में जब यात्रा की गई वहाँ की थी तो china ने जो है वो बिगेस्ट मिलिट्री एक्सरसाइज जो है उस आइलैंड यानी कि आपका जो ये आपको आइलैंड नजर आ रहा है taiwan, इसके आसपास जो है वो शुरू कर दी थी। इस पर भी हम बात करेंगे। और चीन ने जो है बहुत ज़्यादा धमकी दी थी कि अमेरिका के जो हाउस की स्पीकर है नैन्सी पेलोसी वो taiwan taiwan की यात्रा पर ना जाए। ठीक है, लेकिन नैन्सी पेलोसी की अगर हम बात करें, आप अपने स्क्रीन पर भी देखेंगे आपको नजर आएंगी ये नैन्सी पेलोसी जो है वो नजर आ रही है। अल जजीरा से जो है न्यूज़ है कि पेलोसी taiwan लेटेस्ट अपडेट, ये 2 अगस्त 2022 का न्यूज़ है। US House Speaker Nancy Pelosi landed lands in Taiwan. The US sent warship east of Taiwan, increasing military activity ahead of Pelosi visit. ठीक है, तो ये आपको न्यूज़ देखने को मिल रहा है। तो चीन के द्वारा धमकी दी गई थी, उसके बाद भी पेलोसी जो है वो पहुंच गई थी taiwan, और केवल पहुंची नहीं थी, सुरक्षित रूप से वहां से बाहर निकल भी गई थी। और इस समय अगर हम बात करें तो चीन ने कई सारे आक्रामक फैसले लिए थे। चीन ने क्या किया था, इस चीज को समझिएगा आप लोग। चीन आपकी स्क्रीन पर देख रहा है, ये चीन नजर आ रहा है, ये आपको taiwan नजर आ रहा है, और चीन से करीब 160 किलोमीटर की दूरी पर जो है ये क्षेत्र आपको देखने को मिलेगा taiwan, जो टोटल वर्क अगर हम एरिया की बात करें तो 35,980 वर्ग किलोमीटर है। सरकार अगर हम बात करें तो सेमी प्रेसिडेंशियल रिपब्लिक सरकार है। जीडीपी की बात करें 2021 के तो 774 बिलियन डॉलर की जीडीपी है और 2.3 करोड़ की जो है आबादी है। लेकिन प्रश्न ये उठता है कि ये 2.3 करोड़ की आबादी से जो है वो विश्व में सबसे ज्यादा आबादी वाला देश जो है वो क्यों डरता है? ठीक है ना। चीन ने क्या किया था, आपकी स्क्रीन पर देख, देख रहे हैं दोस्तों, ये आपको taiwan नजर आ रहा है और ये आप छह जगह आप देख रहे होंगे। इस नंबरिंग को अगर आप कर लें तो थोड़ा सा आपके लिए जो है वो बहुत ही आसानी हो जाएगा पूरे बात को समझना। अब आप अपने स्क्रीन पर देख रहे होंगे ये छह आपको जो है वो स्पॉट नजर आ रहा है। अब चीन की आर्मी ने क्या किया था कि taiwan के चारों तरफ ये छह जो आपको देखने को मिल रहा है ये क्या है, तो ये आपका नो एंट्री जोन है। ध्यान रखिएगा क्या है, नो एंट्री जोन। यानी कि चीन ने क्या किया, taiwan के चारों तरफ छह नो एंट्री जोन जो है वो बना दिए, यानी कि इन छह रास्तों से कोई भी पैसेंजर प्लेन या कोई भी शिप जो है वो taiwan नहीं पहुंच सकते। चीन ने taiwan के चारों तरफ, उस समय अगस्त की बात है, ये 2022 की बात है अगस्त की, कि चारों तरफ जो है उसने क्या कर दिया था, अपना जे ट्वेंटी जो है वो फाइटर जेट और युद्धपोत की तैनात कर दी थी, ठीक है, कि किसी भी प्रकार से जो है वो यहाँ ना आए। लेकिन भैया taiwan में पहुंच गई थी कौन, पेलोसी, और वहां से जो है वो बाहर निकल चुकी थी, ठीक है ना। तो ये सारी चीजें भी हमने देखी थी। इसके अलावा हमने देखा था कि चीन ने जो है अपनी मिलिट्री ड्रिल जो है वो शुरू कर दी थी। चीन ने जो है वो नॉर्थ, साउथ वेस्ट और साउथ ईस्ट में जो है ये जो आपको एरिया देखने को मिल रहा है, ठीक है ना, इस एरिया पे अगर आप देखेंगे तो ये आप अपने स्क्रीन पर देखिएगा, इस इमेज को भी देखिएगा, US house speaker Nancy Pelosi lands in Taiwan despite a string of warning from China including military action. तो आप देख रहे हैं कि यहाँ जो है वो ताइपाई जो है ये पहुंच भी चुकी थी, इस रास्ते से पहुंच चुकी थी और चीन ने जो है वो क्या किया था कि मिलिट्री ड्रिल की अगर हम बात करें तो ये जो आपका नॉर्थ का एरिया आपको नजर आ रहा है यहाँ, या आप देखेंगे साउथ वेस्ट का जो एरिया नजर आ रहा है, तो मतलब कुल तीन चार जगह साउथ ईस्ट के एरिया में जो है वो मिलिट्री ड्रिल शुरू कर दी थी, सैन्य अभ्यास की घोषणा कर दी थी। और पेलोसी के taiwan पहुंचने पर चीन ने जो है वो taiwan के पूर्व में भी जो है वो समुद्री मिसाइल का जो है इस एरिया पे अगर हम बात करें तो यहाँ से इस एरिया में जो है वो समुद्री मिसाइल का भी परीक्षण करना शुरू कर दिया था। और सबसे मज़ेदार बात ये थी कि जो भी समुद्री मिसाइल थे ये गोला बारूद से जो है वो हथियार से जो है वो लैस थे, यानी कि अगर किसी भी आ, आ, मतलब कुछ भी गड़बड़ हो सकता था, है ना। और ये जो सैन्य अभ्यास थे वो काफ़ी लॉन्ग रेंज के लाइव फायर शूटिंग जो है वो कर रहे थे और बहुत सारे टेस्ट भी किए थे। इसके अलावा चीन ने जो है वो taiwan के ऊपर जो इकोनॉमिक सेक्शन भी लगाए थे कि आप जान ही रहे हैं कि 2022 का समय वो समय था जब कोविड से अभी अभी जो है वो सारा का सारा देश जो है वो बाहर निकला था, लेकिन फिर भी जो है वो कई सारे जो है वो इकोनॉमिक जो है सैंक्शन भी लगा दिए थे। खासकर अगर हम बात करें तो नेचुरल सैंड सप्लाई करना जो है रोक दिया था, जिससे कि कंस्ट्रक्शन और इंफ्रास्ट्रक्चर का जो डेवलपमेंट का जो आपका taiwan का जो इनकम सोर्स था उस पर भी प्रभावित हुआ था। इसके अलावा आप अपने स्क्रीन पर देख रहे होंगे कि china ने जो है वो taiwan के ऊपर जो है एक तरह से अगर बात करें तो मिलिट्री प्रेशर बढ़ाने के लिए जो है वो कई बार जो है वो मिलिट्री इंकर्जन्स किया था, यानी कई बार जो है आप देखेंगे जनवरी से लेकर आपके स्क्रीन पर दिसंबर का दिख रहा है और ये taiwan डिफेंस मिनिस्ट्री की तरफ से आया है, जिसमें आप देखिए जब पेलोसी ने विजिट किया था अगस्त 2022 में तो सबसे ज़्यादा जो है वो एयरक्राफ्ट जो है वो taiwan के सीमा क्षेत्र में घुस रहे थे। आप ये एक दूसरा डाटा है Taiwan ministry of national defence, इसका भी डाटा देखेंगे कि सितंबर 2020 में 46 बार, जनवरी 2021 में इक्यासी बार, अप्रैल 2021 में 107 बार और वहीं आप देखिए कि अगस्त में चौंतीस दो हज़ार बाईस की बात है, सितंबर में 117 और अक्टूबर 2022 में 150 बार, माफ कीजिएगा 2021 में 150 बार, तो कुल मिलाकर सितंबर 2020 से लेकर अक्टूबर 2021 के बीच में अगर आप देखेंगे तो चीन के जो एयरक्राफ्ट हैं वो taiwan का जो एरिया है उसमें घुसपैठ जो है वो किए हुए हैं, ठीक है ना। तो मैंने कहा कि चीन ने जो है वो क्या किया, taiwan के ऊपर काफ़ी सारे जो है रोक लगा दिए थे, बार बार धमकी भी दे रहा था और बार बार चीन जो है वो taiwan को नहीं अमेरिका को जो है बार बार धमकी दे रहा था कि अमेरिका को बार बार ये कह रहा था कि देखिए आप जो है वन चाइना पॉलिसी को जो है वो चुनौती दे रहे हैं, इसको आप चुनौती मत दीजिए, आप बहुत ही गलत काम कर रहे हैं, ये गलत काम मत कीजिए। लेकिन फिर प्रश्न ये उठता है कि ढाई करोड़ आबादी वाला taiwan दुनिया की दो सुपर पावर्स के झगड़े का वजह क्यों बन रहा है, यानी कि taiwan के चक्कर में china और अमेरिका लड़ाई क्यों मान रहा है, ठीक है ना। तो इस पर भी हम चलेंगे दोस्तों और इसके चलने के बाद हम लोग जो है वो और चीज़ भी देखेंगे, ठीक है। तो आप देखिए आपके स्क्रीन पर जो है वो china यहाँ आपको नजर आ रहा है और ये taiwan नजर आ रहा है, लेकिन हमें क्या करना होगा, थोड़ा सा इतिहास के पन्नों को खंगालना होगा। इतिहास के पन्नों को खंगालने के लिए दोस्तों हमें थोड़ा सी पुरानी तस्वीरों को जो है वो आपके समक्ष रखना होगा और ये आपकी स्क्रीन पर जो है वो सितंबर 1945 की एक तस्वीर नजर आ रही है, जिसमें चीनी कम्युनिस्ट पार्टी के माओ त्से तुंग और दूसरी तरफ आपको कुओमितांग के चियांग काई शेक की तस्वीर जो है वो नजर आ रही है, ठीक है ना। तो कम्युनिस्ट पार्टी के आपके माओ त्से तुंग और कुओमितांग पार्टी के आपके चियांग काई ये नजर आ रहे हैं, जो कि जापान पर जीत पर जश्न मनाते हुए हैं। और इसी के बाद जो है वो कम्युनिस्ट पार्टी और आपके कुओ-, कुओमितांग पार्टी के बीच में जो है वो क्या हुआ, तनाव आपको देखने को मिलता है। अब थोड़ा सा फिर से बात को और समझते हैं। अब चीन का मानना यह है कि taiwan जो है उसी का प्रोविंस है, जबकि taiwan कहता है कि देखो भैया हम हैं आजाद, ठीक है ना, हमें मत अपने साथ जोड़ो। लेकिन फिर प्रश्न यही है, सितंबर 1945 की जो ये तस्वीर है, इसी तस्वीर में जो आपको यहाँ एंजॉय करते हुए नजर आ रहे हैं, जश्न मनाते हुए नजर आ रहे हैं, उसी के बाद शुरू होता है झगड़ा। यानी कि दूसरे विश्व युद्ध के बाद जो है चीन के मेनलैंड में चीनी कम्युनिस्ट पार्टी और कुओमितांग के बीच में जो है वो जंग शुरू हो गई। 1949 मुआ-, आपका माओ त्से तुंग की लीडरशिप में चीनी कम्युनिस्ट पार्टी जो है वो जीत गई और कुओमितांग के लोग मेनलैंड छोड़कर जो है वो कहाँ पहुंच गए, taiwan पहुंच गए। कम्युनिस्टों की नौसेना जो है वो ताकत उनकी ना के बराबर थी, इसलिए माओ की सेना जो है समंदर पार करके taiwan पर नियंत्रण ना कर सकी। चीन का दावा था 1992 में चीनी कम्युनिस्ट पार्टी और taiwan की कुओमितांग पार्टी के बीच में एक समझौता हुआ, जिसके मुताबिक अगर हम बात करें तो दोनों ने ये समझौता ये किया था कि दोनों पक्ष एक चीन का हिस्सा है और राष्ट्रीय एकीकरण के लिए मिलकर काम करेंगे। लेकिन बाद में कुओमितांग की जो मुख्य विपक्षी डेमोक्रेटिक प्रोग्रेसिव पार्टी 1992 में इस समझौते पर कहीं भी सहमत नहीं रही। 2019 फिर से जो है चीन के राष्ट्रपति बने शी जिनपिंग, और अभी फिर से हाल फिलहाल में चुन-, चुनाव हुआ है तो राष्ट्रपति बने हैं। उन्होंने सीधे एक ही वक्तव्य दिया, उन्होंने कहा कि देखो भैया taiwan को तो चीन अपने साथ लेकर रहेगा, यानी कि एक देश में दो सिस्टम का फॉर्मूला जो है वो नहीं चलेगा और वो taiwan को स्वीकार नहीं करेंगे। taiwan अगर, अ, जो है अलग रहना चाहता है तो बिल्कुल अलग नहीं रहने, रहेंगे, आप एक देश में दो स्टेट सिस्टम के फॉर्मूले के साथ चल सकते हैं। लेकिन taiwan ने कहा कि भैया हम आज़ाद हैं, ठीक है, हम संप्रभु हैं, हमें आज़ादी चाहिए, हम आपके साथ नहीं जुड़ेंगे। लेकिन फिर प्रश्न यही उठता है, प्रश्न ये उठता है कि ये 2.3 करोड़ आबादी वाला taiwan जो है वो अमेरिका और चीन के बीच में जो है वो क्यों फ्लैश पॉइंट बन चुका है। इसके लिए दोस्तों आपको चलना होगा 1979 में, यानी कि 1979 की अगर हम बात करें तो अमेरिका ने 1979 में जो है वो चीन के साथ अपने रिश्ते को बहाल किया था। taiwan के साथ अपने डिप्लोमेटिक रिश्ते जो है वो अमेरिका ने तोड़ दिए थे और चीन के ऐतराज के बावजूद अमेरिका taiwan को लेकिन आज भी अगर देखें तो हथियारों की सप्लाई करता है।
अमेरिका भी दशकों से वन चाइना पॉलिसी का समर्थन कर रहा है, लेकिन taiwan के मुद्दे पर उसकी नीति जो है वो पूरी तरह से स्पष्ट नहीं है। राष्ट्रपति जो बाइडेन जो है वो इस पॉलिसी से जो है वो बाहर जाते हुए दिख रहे हैं और भी कई सारे कारण हैं जिसके ऊपर हम बात करेंगे। कई मौके पे हमने देखा है कि आ, कई बार ये कहा गया है कि अगर taiwan के ऊपर चीन हमला करता है तो अमेरिका जो है वो taiwan के साथ रहेगा और इसी में जो है अमेरिका जो है वो क्या कर रहा है, taiwan को अपने हथियारों की जो है बिक्री कर रहा है। ठीक है, इसी में अगर हम बात करें तो एक चीज़ और भी हम क्या देखते हैं कि चीन ने taiwan के हवाई क्षेत्र में कई बार देखे हैं कि घुसपैठ करने का प्रयास किया। ये आपके स्क्रीन पर जो है वो इमेज है जो इमेज के माध्यम से बता रहे हैं। न्यूयॉर्क टाइम्स में कई बार जो है रिपोर्ट भी छापी गई है कि चीन जो है वो क्या कर रहा है, बार बार taiwan में घुसपैठ करने की कोशिश कर रहा है। लेकिन प्रश्न ये उठता है कि क्या अमेरिका के नौसेना के सामने चीन की नौसेना टिक पाएगी? तो आपके लिए जो जवाब है वो है अमेरिका की नौसेना चीन की नौसेना के समक्ष जो है वो अब कमजोर हो चुकी है, क्योंकि विश्व की सबसे मजबूत नौसेना जो है वो चीन की बन चुकी है। यानी कि अगर अमेरिका चाहे कि वो taiwan को किसी तरह से चीन से बचा जाएगा तो वो टिक नहीं पाएगा। किसके सामने? चीन के सामने। यानी कि चीन जो है इस समय दुनिया की सबसे बड़ी नौसेना है और अमेरिका जो है अगर taiwan को बचाना भी चाहे तो बहुत ही सीमित जहाज जो है वो भेज सकता है। दूसरा चीज अगर हम बात करें, अगर चीन ने taiwan पर कब्जा कर लिया तो जो पश्चिम प्रशांत महासागर का क्षेत्र देखने को मिल रहा है, आप अपनी स्क्रीन पर फिर से इसको ध्यान से देखिएगा, तो अगर चीन ने taiwan पर कब्जा कर लिया तो क्या होगा? पश्चिम प्रशांत महासागर क्षेत्र में जो है, यानी कि जो ये क्षेत्र आपको देखने को मिल रहा है, इस क्षेत्र पे चीन का दबदबा जो है वो बहुत ज्यादा बढ़ जाएगा। और दो यहाँ आपको आइलैंड नजर आते हैं, एक आइलैंड जिसका नाम है गुआम और दूसरा आइलैंड जिसका नाम है हवाई। यहाँ अमेरिका का जो मिलिट्री बेस है वो भी खतरे में हो जाएगा। लेकिन फिर प्रश्न ये उठता है, नैन्सी पेलोसी 2 अगस्त 2022 क्यों गई थी taiwan की यात्रा पर? दोस्तों नैन्सी पेलोसी जो है वो taiwan की यात्रा पर इसलिए गई थी क्योंकि नैन्सी पेलोसी का और चीन का जो रिश्ता है वो बहुत ही ज्यादा 36 का चलने वाला, यानी कि 36 का आंकड़ा चलता है। नैन्सी पेलोसी जो है वो लंबे वक्त से जो है वो चीन की आलोचना करती हैं और ये आलोचना अभी की नहीं है। एक फोटो मैं आपको दिखा रहा हूँ, काफी पुरानी फोटो नजर आ रही है। ये फोटो आपकी स्क्रीन पर जो दिख रही है ये 1991 की, ठीक है ना, लिखा है Who died for democracy in China, to those who died for democracy in China. ये किसके लिए है? 1991 नैन्सी पेलोसी पहुंचती हैं बीजिंग के दौरे पर और अपने साथी नेताओं और रिपोर्टर के साथ जो है वो पहुंचती हैं थियानमेन स्क्वायर पर। हाँ हाँ बिल्कुल, ये वही थियानमेन स्क्वायर है जहां जो है वो 89 में चीन की आर्मी ने जो है वो गोलियों से जो है वो सैकड़ों लोगों को भून दिया था। वहां पहुंची थी और वहां उन्होंने एक बैनर लटकाया था जिसमें लिखा था कि ये उनके लिए है जो चीन के डेमोक्रेसी के लिए मारे गए। थियानमेन स्क्वायर, ये वही जगह 1989 में छात्र डेमोक्रेसी की मांग कर रहे थे और प्रदर्शनकारियों के ऊपर जो है वो चीन की सेना ने गोली चलाई, सैकड़ों लोगों की मौत हो गई। हाल फिलहाल में नैन्सी पेलोसी की बात करें तो दलाई लामा और तिब्बत के अधिकारों के भी ये समर्थक रही हैं। 2015 में चीन के अधिकारियों से अनुमति लेकर तिब्बत की राजधानी ल्हासा भी गई थी और इस बार पेलोसी का जो ऑफिशियल टूर हुआ था 2022 में, वो taiwan अचानक पहुंचकर चीन की आलोचना करना चाह रही थी। आपके स्क्रीन पर और भी अगर आप ध्यान से देखेंगे दोस्तों तो आपको china और taiwan का जो है वो फोर्स नजर आएगा। आप इस संख्या के आधार पर देख सकते हैं कि दोनों में जो है वो जमीन आसमान का अंतर है, है ना। मतलब taiwan कहीं भी जो है वो चीन के सामने टिक नहीं रहा है। ये भी आप देख रहे हैं। अगर यूएस और china का मिलिट्री पावर देखेंगे दोस्तों तो ये भी आप देख रहे हैं, एक तरफ है आपको यूएस का और दूसरे तरफ जो है वो china का जो है वो मिलिट्री पावर दिख रहा होगा। तो इसमें भी आप देख रहे होंगे कि अमेरिका जो है वो मजबूत तो है, लेकिन नेवल में अगर हम बात करें तो 415 नेवल असिस्ट है, वही china के पास 714 आपको नेवल असिस्ट नजर आएंगे, ठीक है ना। तो ये आप देख रहे होंगे कि नेवल में यानी कि नेवी में जो है वो china जो है वो पावरफुल है, किससे? अमेरिका से, ठीक है। इसके अलावा एक बात मैं बार बार कर रहा था इनकोर्सन के बारे में, तो ये आप देख रहे हैं कि ये मिडिल लाइन है और इसी को जो china जब भी पार करता है तो बार बार taiwan कहता है कि देखिए ये क्या कर रहा है, घुसपैठ कर रहा है, ठीक है ना। तो ये आप अपने स्क्रीन पर देख रहे हैं। इसके अलावा ये taiwan के बेस्ट लैंडिंग साइट्स और वेल डिफेंड एरिया आपको नजर आ रहा है, जो taiwan का एयरलाइन बेस है, taiwan का मिलिट्री बेस है, taiwan का नेवल बेस है, पोर्ट है, मेजर एयरपोर्ट है, चाइनीज एम्फीसिस्टेटिंग एरिया है, चाइनीज बेस है, ये आपको इमेजेस पे जो है वो नजर आ रहा है, ठीक है। और ये अभी जो आपको देखने को मिल रहा था, जो कि अभी जो युद्धपोत गया था वो इन्हीं के नाम पर रियर एडमिरल गॉर्डन चुंग जो है इन्हीं के नाम पर, और ये आपके जो है वो Asian American Pacific Islander Heritage Month जब मनाया गया था तो और इन्हीं के नाम पर जो है युद्धपोत है अमेरिका ने रखा है, ठीक है। तो ये रहा दोस्तों आज का आपके लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट सेशन, कैसा लगा जरूर बताएं। और दोस्तों इस समय unacademy लेकर चल रहा है रिजॉल्व 2023, नया साल नया रिजोल्यूशन नया गोल, और ANUP10 कोड के माध्यम से आप अपने कोर्स पर 23% का ऑफ पा सकते हैं। तो unacademy के किसी भी कोर्स को आप ANUP10 कोड के माध्यम से जरूर परचेज करें और मेरे द्वारा गाइडेंस पाएं। जैसे कि सैकड़ों उत्तर प्रदेश में अधिकारी जो है वो इस समय नजर आ रहे हैं, तो आप भी अपना नंबर उसी में लगाएं, ठीक है। मेरे बैचेज जो है आर ओ आर ओ को भी लेकर बहुत जल्दी आ रही है, ठीक है ना। तो ये सारी चीज़ें हैं। आर ओ आर ओ के भी लिए भी अगर आप चाहें तो छः महीने का कोर्स है दोस्तों 1999, लेकिन जैसे ही आप ANUP10 कोड का यूज करेंगे यहाँ भी आपको 10% का जो है वो ऑफ मिलेगा, ठीक है ना। तो ये सारी चीज़ें हैं, ये आपके लिए जानकारी, काफ़ी सारे एडवांटेज हैं, इसका आप लाभ उठाइए, इन सारी चीज़ों का लाभ उठाइए। चलिए फिर मिलते हैं अगले सेशन में, तब तक अपना ध्यान रखिए, स्वस्थ रहिए, मस्त रहिए, तंदुरुस्त रहिए, हंसते खेलते मुस्कुराते हुए जीवन का आनंद लीजिए। जय हिंद, जय भारत।